नमु बुद्धाये हम लोग अभी बहुती सुन्दर एक सूत्र उपदेश सुनेंगे बहुत कारण आपको ये सुन्दर सूत्र उपदेश से सिख सकता है ये सूत्र बुद्ध उपदेश का बुद्ध देशना का नाम है कीटागिर सूत्र क्या नाम है कीटागिरी सूत्र कीटागिरी गाउं में भगवान बुद ये उपदेश दिये थे भगवान बुद बनते लोगों के साथ उस समय यात्रा किये थे वर्षावास समय आता है वर्षावास मतलब बारिश होते समय तीन महीना बगवान बुद और आर महा संग बनते लोग एक जगा पे रहते हैं तीन महीना तो वो तीन महीना एक जगा पे रहता है इसके बाद फिर बनते लोगों के साथ यात्रा करते हैं सारे देव मानव का कल्यान के लिए वैसा यात्रा करते समय एक दीन अपने साथ जो रहते थे उन बनते लोगों को भगवान बुद ने इसी प्रकार बताया बिक्षुओं मैं ये भोजन करता हूं रात का भोजन चोड़के मैं रात की भोजन चोड़के सिर्फ सुबह भोजन करता हूं इसलिए मुझे बहुत अराम है रोग पीडा भी कम है कष्ट कम है सरीर का बल है इसलिए आप भी रात का भोजन नहीं करिए ऐसे हो गया तो आपको भी रोग पीडा तकलिफ कम हो जाएगा कष्ट कम हो जाएगा सरीर का बल बढ़ जाएगा बहुत अराम मिल जाएगा ऐसा बहनते लोगों को बगवान बुद्ध ने बताया क्यों? क्योंकि बगवान बुद्ध को जो सरन गए वो सारे बहनते लोग बगवान बुद्ध के बारे में पुरा पसंद थे क्योंकि जो कोई बगवान बुद्ध बताते वे वो मानते थे खभी मना नहीं करते हैं बहनते लोग भी बगवान बुद्ध की वो बात स्विकार किये थे ऐसा यात्रा करते करते ये कीटागिरी जो उपदेश बताया है उसी कीटागिरी गाउं में बगवान बुद्ध आया शहर का नाम क्या था कीटागिरी ये कीटागिरी शहर में बनते लोग भी रहते हैं तो उसी शहर में रहते थें असजी एवां पुनब सुख दो बनते जी तो बगवान बुद्ध के साथ जो यात्रा किये वो बनते लोग एक दिन साम में गया था वो दोनों बनते जी मिलने के लिए कौन-कौन असजी बनते जी तथा पुनब सुख बनते जी जाकर बताता है बनते जी अब भगवान बुद्ध रात का भोजन इनकार किया है भगवान बुद्ध कभी रात में भोजन नहीं करते हैं बनते लोग भी रात में भोजन नहीं करते हैं इसलिए रात का भोजन चोड़ के रहने के कारण रोग पीड़ा कम हो जाता है, हालका हो जाता है, खाय बल मिल जाता है, अराम मिल जाता है, बिमार कम हो जाता है इसलिए बनते जी, आप लोग भी बिमार पीड़ा कम होने के लिए, अपना स्वस्थ के लिए, सरीर का बल के लिए, अराम से जीवन बिताने के लिए, रात का भोजन त्याक करें, ऐसे बताया इसके बाद ये असजे पुनब्ब सुख बनते लोग बताते हैं, ऐसा कैसा कर सकता हम लोग तो ऐसा नहीं है, हम लोग तो साम में भी भोजन करते हैं, रात में भी करते हैं, सुबा भी करते हैं, ऐसा करने से हम लोग को फायदा भी बहुत है देखिए बगवान बुद्ध रहते समय बगवान बुद्ध की आज्ञा को वे लुक पालन नहीं करते हैं क्या हुआ हम लोगों को इस जीवन में अभी जो लाब होता है ये लाब छोड़के बाद में मिलने वाले लाब के बार में कौन खोजता है कैसा वो बंते लोग बताते हैं लेकिन वो बंते दोनों बंते जी को समझाना मुश्किल हो गया इसके बाद भगवान बुद्ध के पास बंते लोग चले गए जा करेके बताया बगवान बुद्ध जी, हम लोग को, हम लोग असर जी पुना बसुख दोनों बंते जी को जा करके बताया, आप लोग रात का भोजन छोर दिजी, अगर रात का भोजन छोर दिया तो बिमार कम हो जाता है, हलका हो जाता है, सारीरिक बल मिल जाता है, अराम से रह सकता है, इसल आप लोग छोड़ दिजे लेकिन भगवान बुद्ध जी उन लोग बताते थे कि ऐसा कैसे कर सकता है हम लोग साम में भी करते हैं बोजन, रात में भी करते हैं सुबा भी करते हैं ऐसा करने से हम लोग को लाब भी होता है जो पुराना लाब को छोड़के नया अल्ला आप किसी लिए उठाएंगे हम लोग जैसा हैं वैसा ही रहेंगे ऐसा बताया इसके बाद बगवान भुद एक बनते जी को बताया बिक्षु जाकर के वो असजी पुनब्बसुक दोनों को बुलाई एक बनते जी जाकर के असजी पुनब्बसुक बनते जी को जाकर बताया आपको बगवान भुद बुला रहे है दोनों आ गया आ करके वंदना नमन करके एक और बैठ गया बैठने एक बाद बगवान भुद पोच रहे थे बिक्षु ये बात सत्य है क्या आप लोग आप लोग के पास ये बनते लोग आया आकर के बताया रात का भोजन चोड़ दिजे रात का भोजन चोड़ने से बिमार कम हो जाता है रोग पीड़ा कम हो जाता है हलका हो जाता है खाय बल मिल जाता है अराम मिल जाता है कष्ट कम हो जाता है इसलिए आप लोग भी रात का भोजन छोर दिजिए ऐसा बोलने के बाद आप दोनों बताए है क्या ऐसा कैसे कर सकता है हम लोग रात में भी करते है साम में भी करते है सुबा भी करते है इसका फाल भी मिलता है ऐसे बताए है क्या वो दोनों बनते बताये जी भगवान बुद्ध घृ हम लोग के से बताये हैं इन लोग के पास अच्छी बात भी है क्योंकि जूट नहीं बोलते है आज कलले से पूछ रहने बताया था आरे बाप परे भगवान बुद्ध जूट बोलता है इन लोग हमें कुछ पता तक नहीं यह से बोलेगा उन लोग बताए जी बगवान बुद्ध जी से बताए है इसके बाद बहुत सुन्दर उपदेश बगवान बुद्ध ने बताया अब वो असजी पुनाबसु को दोनों बांते जी भी एक और साइड में बैटा हुआ है आपरों जानते हैं ये मान भोगते हैं तीन प्रकार की वेदना सुख वेदना, दुख वेदना, उपेक्षा वेदना ये सुख, दुख, उपेक्षा वेदना से अकुषल कतम हो जाता है मतलब पाप कतम होता है पुन्य बढ़ता है ऐसा मैं कभी बताया है अब बगवान बुद्ध एकदम अच्छा से क्वेशन पूछते हैं सही जगा पे बनते लोग बताया बगवान बुद्ध आप तो कभी नहीं ऐसा बताया है कि कोई भी मान सुख या दुख या उपेक्षा कोई भी वेदना महसुस करेंगे तो उसी महसुस के अनुसार पाप कतम हो जाता है पुन्य बढ़ता है ऐसा हम लोग कभी नहीं सुने बगवान बुद्ध ने बताया है बहुत अच्छा लेकिन हम इसी प्रकार एक उपदेश दे दिया या दें कैसा ये मानों को महसुस होता है सुख कोई कोई सुख है महसुस करने गया तो पाप बढ़ता है पुन्य घटता है कोई कोई सुख है वो महसुस करने गये तो पाप घटता है, पुन्य भढ़ता है ऐसा मेरा उपदेश कभी सुना है? बनते लोग बताया हाँ ऐसे तो हम लोग सुने हैं आपका उपदेश इसके बाद बागवान बुद्द ने बताया आदमी लोग मानो सहन करते हैं दुख कोई-कोई दुख होता है वो दुख सहन करने गया तो पाप बढ़ता है, पुन्य घटता है और कोई प्रकार के दुख होता है वो सहन करने गया तो पाप घटता है, पुन्य बढ़ता है तथा ये जो मानो को सहन करने वाले और एक वेदना है उपेक्षा कोई की उपेक्षा वेदना होता है वो सहन करने गया तो पाप बढ़ता है पुन्य घड़ता है और कोई प्रकार की उपेक्षा है वो सहन करने गया तो पुन्य बढ़ता है पाप घड़ता है ये कभी सुना है बहनते लोग बताया जी भगवान बुद्जी हम लोग सुने है त बिक्षुम अभी हम इसी प्रकार से बताता हूं तथा अगत बगवान बुद्ध ने बताया क्या है ये संसार में है सुख कोई-कोई सुख है वो सुख सहन करने गया तो क्या होता है पाप बढ़ता है पुन्य घटता है उसी कारण के बारे में मतलब कोई-कोई सुख है सहन करने गया तो पुन्य पाप बढ़ता है पुन्य घटता है अगर ये कारण में अच्छी तरस से अवबोध नहीं किये तो प्राप्त नहीं किये तो नहीं देखा तो वो में अपना ज्यान से नहीं समझ गया तो प्राप्त नहीं किया तो अपना प्रग्जा से स्परश नहीं किया तो ऐसा बात में कभी बोलना अच्छा लगता है सही होता है बांति लुबत है नहीं बग्वाण जी अगर मैं ये बात अवबोद से ही बताया है इसलिए मैं ये बात अवबोद से ही बताया है ये कारण में ज्ञान से प्राप्त करजे ही बताया हूँ प्रग्जा से इस परश करके ही ये प्रकास में बताया हूँ कि कोई-कोई सुख है वो सुख सहन करने गया तो पाप बढ़ता है पुन्य गटा हो जाता है इसलिए ततागत बागवान बुद्ट ने बताया ऐसा सुख ठ्याक करिये ऐसा सुख क्या है कोई-कोई लोग प्राणियों को हथ्या करके सुख भोगने जाते हैं बागवान बुद ने बताया ऐसा सुख चौर दिजे और लोग चोरी करके कोमिशन खाके घुस काके खाके पीके उसी पैसा से सुख भोगता है ततागत बगवान बुद्ध ने बताया उसी सुख से पाप बढ़ता है पुन्य घड़ता है तो थ्याक करिए और लोग गलत काम करने जाकर के वेबिचार करने जाकर के सुख भोगता है बगवान बुद्ध ने बताया है वो सुख भी थ्याक करिए क्यूं? पाप बढ़ता है, पुन्य घड़ता है और लोग जूट बोलता है चुगली करता है जूट बोलके चुगली करके सुख भोगता है क्यूं? क्यूंकि जूट बोलने वाले लोगों को आजकल बहुत सेवा सत्कार है जो चुगली करता है आकर के बड़ी सेवा पानी है बगवान बुद्थ ने बताया वो सारे सुख त्याक करिये कोई कोई लोग दारु पीके सिगरेट पीके, गांज़ पीके सुख खोजता है कैई निका के सुख खोजता है बगवान बुद्थ ने बताया मैं ये बात को प्राप्त करके ही बताता हूं देखिए बगवान बुद्थ जो कुछ बताता है समझ के ही बताते हैं ऐसा पाप बढ़ने वाले सुख है तो, पुन्य को घटने वाले सुख है तो, चोड़ दिजिए। इसके बाद भगवान बुद्ध ने बताया, बिक्षो, कोई-कोई सुख है, वो सुख प्रयास करना चाहिए। सुख और आगे बढ़ाना चाहिए। कोई सा प्रयास करना चाहिए, कोई सा सुख प्रयास करने से पुन्य बढ़ेगा तो, पाप को कतम हो जाएगा तो, ऐसा सुख भोगना चाहिए। बगवान बुद्ध ने बताया, अगर ये कारन अच्छी तरस से में नहीं जानेगा तो, नहीं देखा तो, प्राप नहीं किया तो, अपना प्रज्ञास इस परश नहीं किया तो, अबोध नहीं किया तो, ये बात में बताना सहीं है क्या। बनते लों बताए नहीं बगवान जी बगवान ने बताए इसलिए बिख्षो मैं ये जो बात बताता है अबोध से ही बताता हूं ये बात मैं देख के ही बताता हूं ये बात मैं साथ साथ करके मेरा अपना प्रग्णा से सपरश करके ही बताता हूं कि और कुछ सुख है, वो सुख सहन करने से पुन्य बढ़ता है, पाप खतम हो जाता है, ऐसा सुख और सहन करना चाहिए, और बढ़ाना चाहिए, वो क्या है? समाधी से मिलता है सुख, द्यान साधना करने से, सरीर हलका होके, मन एकाग्र होके सुख मिलता है, और धार्मिक जीवन बिताने से सुख मिलता है, और गुन्धरम बढ़ाने से मिलता है सुख, ऐसा सुख बगवान बुद्ध ने बताया अपना जीवन में लेना चाहिए अपनाना चाहिए ऐसा सुख उत्पन करवाना चाहिए अपना जीवन में क्यों? क्योंकि ऐसा सुख अगर आपके पास है तो पुन्य ही बढ़ता है पाप कतम हो जाता है अब देखिए समाधी सुक में पंच नीवरन खतम हो जाता है ढप जाता है पंच नीवरन मतला काम अच्छंद काम भोग काम इच्चाओं के पीछे-पीछे मन चल जाता है दुसरा व्यापाद क्रोध गुसा नफरत जलन के बारे में मन चल जाता है तिसरा थीन मिद आलसी निंद इसमे मन चल जाता है इसके वाच्छोता उद्दच कुकुच मन पच्छताता है तता मन भटकते रहता है पंच माविशिकिच्चा सक ये पंच नीवरन कहता है ये पंच कारण को ये पंच नीवरन से बहुत मन गंद होता है इतना लडाई, जगडा, युद्ध ये पंच नीवरन कारण से ही होता है तो समाधी में आने के बाद ध्यान में आने के बाद ये नीवरन ढप जाता है मन एकाग्र होता है समाधी मिलता है उसी समाधी से सुख मिल जाता है ऐसा सुख मनुस्य जीवन में जितना पैसा कर्च किया थब भी खरिद नहीं सकता है कौन सा सुख? जो साधना करने से ध्यान मिल जाता है ना समाधी उसी समाधी में जो मिलता है सुख कोई पिक्चर देख के कोई बगीचम गुम के कोई विदेश गुम के ऐसा सुख अभी किसी को नहीं प्राप्त होता है इतना ही सुख मिलता है भगवान बुद्ध की भगवान बुद्ध ने जो बताया गया ध्यान साधना करके समाधी मिलने के बाद ऐसा सुख लेने के लिए भगवान बुद्ध ने बताया क्यों? क्योंकि उसी सुख से पुन्य ही बढ़ता है पाप कतम हो जाता है इसके बाद भगवान बुद्ध ने बताया कोई कोई दुख है ऐसा दुख सहन करने गया तो पाप ही बढ़ता है पुन्य कतम हो जाता है अगर ये बात मैं अच्छी तरह से नहीं जान गया तो ये कारण अच्छी तरह से नहीं देखा तो अच्छा से प्राप्त नहीं किया तो अच्छा से प्रज्णा से श्परश नहीं किया तो अल्तु पल्तु जैसा मैं ये बता नहीं गया तो सही होगा क्या? बांते लोग बताएं नहीं बगवान जी इसलिए बिक्षु मैं ये कारण बताता हूँ अच्छी तरह से जान की प्राप्त करके ही ये में बात बताता हूँ प्रज्ञा से इस परश करके ही ये बात में बताता हूँ कि जो कुछ दुख है वो दुख सेहन नहीं करिये क्योंकि उसी दुख से पाप बढ़ता है पुन्य कतम हो जाता है वो कैसा दुख है अत्त किलमत्थान योग दुख सरीर को दुख देना उसी समय भारत में बहुत सारे रशी लोग अपना सरीर को बहुत दुख दे दिया सरीर को दुख देने के लिए बहुत प्रकार के चीज लोग करते हैं उसी समय के लोग आज कल भी लोग सरीर को बहुत दुख देता है प्राणियों को हत्या करने के लिए दुख भोगना पड़ता है चोरी करने के दुख सेहन करते करते चोरी करता है कई प्रकार से दुख भोगता है कोई लोग चाट करते समय या कोई राक्षा करते समय लोग विना काकी रहता है कल्यान होता है सरीर को दुख देता है लेकिन उसी दुख से पाप ही मिल जाता है पुन्य कतम हो जाता है भगवान बुद्ध ने बताया ऐसा दुख त्याग करिए ऐसा दुख कभी मत अपनाईए इसके बाद भगवान बुद्ध ने बताया और दुख होता है वो दुख अपनाना कोई बात नहीं वो दुख प्यास करना चाहिए वो दुख प्रयास करने से फाप कतम हो जाता है, पुन्य ही बढ़ता है अगर ये कारण मैं अच्छी तरस से नहीं देखा तो, नहीं जानेगा तो अपना ज्ञान से इस्परश नहीं किया तो, संपून रूप से प्राप्त नहीं किया तो ये बात में बोलना सही है क्या? बांतिरम बताएं नहीं, सही नहीं इसलिए बिक्षू, मैं ये बात अच्छी तरस से जान के ही बताता हूँ प्राप्त करके ही बताता हूँ, ग्यान से अवबोध करके ही बताता हूँ प्राग्णा से स्परश करके ही बताता हूं कि जो कुछ दुख है कुछ कोई-कोई दुख है वो दुख सहन करने ठीक है क्यूंकि ऐसा दुख सहन करने से पुन्य भड़ता है पाप कतम हो जाता है हम लोग जानते हैं कोई-कोई लोग इस संसार में हैं बहुत दुखी से जीवन बिताते हैं अगर वे लोग चोरी किया तो बहुत सुख भोग सकता है फिर भी वे लोग चोरी नहीं करते हैं दुख से रहते हैं अगर कोई-कोई लोग हैं वे बिचार किया तो गुषरों के पास जाकर गलत काम किया तो पैसा कमा के सुप भोग सकता है लेकिन बुधिमान लोग दुख भोगते रहते हैं लेकिन वे भीचार गलत कम नहीं करते हैं अगर कोई-कोई लोग अच्छा से पैसा कमा सकता है दारु बेचके ताड़ी बेचके कम आ सकता है, लेकिन ऐसा गलत काम नहीं करता है, दुख से रहता है रोजीना जीवन दुख से रहना पड़ता है, फिर भी ऐसा दुख से रहने से पाप कतम हो जाता है, पुन्य बढ़ता है, क्यूं? क्योंकि वो कभी वे अपन सुखे लिए गलत काम नहीं करता है गलत रास्ता अपनाता नहीं है इसलिए उनका जीवन में पुन्य बढ़ता है पाप कतम हो जाता है हम लोगों को भी संतुष्टी से जीवन बिता सकता है हलका जीवन बिता सकता है लेकिन दुख तो मिलता है लेकिन दुख मिलेगा थब भी संतुष्टी से जो मिलता है उसे कुछ हो गया तो हालका से जीवन बिताने के लिए कोशिस किया तो पाप घड़ता है, पुन्य बढ़ता है किसी को अगर बिसनस करेगा तो अधार्मिक बिस्नस कर सकता है ठक सकता है लूट सकता है ऐसा करके अमीर हो सकता है लेकिन उसी प्रकास से गया तो पाप बढ़ता है पुन्य कतम हो जाता है इसलिए लोग बुद्धिमान लोग क्या करते हैं दुख से रहते हैं फिर भी गलत खदम नहीं रखते हैं इसलिए लोग जो दुख भोगते हैं उसी दुख से पाप कतम हो जाता है पुन्य बढ़ता है इसलिए हम लोग एक बात पर ध्यान देना चाहिए कुसल अकुशल पर यान कि पाप और पुन्य पर जो कुछ काम करने से पाप बढ़ेगा तो पुन्य कतम हो जाएगा तो ऐसा काम त्याग करिए जो कुछ करने जाके पुन्य बढ़ेगा तो पाप कतम हो जाएगा तो ऐसा काम करिए इसके बाद बगवान बुत ने बताया मध्यस्त वेदना उपेक्षा उपेक्षा मतलब सुब भी नहीं, दुग भी नहीं ऐसा उपेक्षा सहन करने गया तो कोई को उपेक्षा है उसी उपेक्षा से पाप बढ़ता है, पुन्य कतम हो जाता है वो क्या है? सामानी जीवन लोग बिताता है मोह से, मोह से काम करता है मोह बंदन में फस जाते हैं बगवान बुद्ध ने बताया अगर ये कारण ये कारण भी मैं अच्छी तरह से जानता हूँ मैं ये कारण विना जान के विना प्राप्त करके बताया तो सही नहीं होता है इसलिए ये बात मैं अच्छी तरह से जान के प्राप करके ही बताता हूं सामान्य जीवन बिताने वाले मान मद्यस्त जीवन बिताया तो पाप कतम होना, पुन्य बढ़ना नहीं होता है क्योंकि मद्यस्त होना चाहिए तो उपेक्षम आना चाहिए तो द्यान करना पड़ता है समाधी में मन को बढ़ाना पड़ता है तबी तो मन मध्यस्त में आ जाता है सुप में भी नहीं, दुख में भी नहीं ऐसे हो गया तो पाप कतम हो जाता है, पुन्य बढ़ता है वो करने के लिए बगवान बुद्ने बताया ऐसे है तो अभी समाज में आता है वो रात में खाने वाले बनते लोग क्या इंतजार किये हैं थोड़ा सा सुख लेने के लिए भगवान गुत ने बता है थोड़ा सा सुख लेने गया तो उसी सुख के अनुसार पाप मिलेगा तो पुन्य घटेगा तो वो सुख नहीं भोगने के लिए थ्याक करने के लिए बताया इसके बाद भगवान गुत ने बताया बिक्षुओ जो कोई मद्यस्त वेदना है उपेक्षा है वो उपेक्षा के कारण पाप खतम हो जाएगा तो पुन्य बढ़ेगा तो ये कारण जो पुन्य बढ़ता है पाप गरता ये कारण अगर मैं अच्छी तरह से अवबोध नहीं किया तो प्राप नहीं किया तो अपना प्रज्ञासी स्परश्क नहीं किया तो ये बात मैं बोलना सही है नहीं होता है अगर ये बात कोई सा बात जो मद्यस्त वेदना है उपेक्षा ऐसा वेदना सहन करने से पून्य बढ़ता है पाप कतम हो जाता है ये बात इसलिए मैं बताता हूँ अच्छी तरह से देखके आवबोध करके प्राप्त करके अपना प्रज्ञा से इस परस करके ही मैं बताता हूँ इसके बाद बगवान बुद्ञ ने बताया अप्रमाद होना ही करना चाहिए देर नहीं होना चाहिए क्या करना चाहिए अप्रमाद होना प्रमाद होता है मतलब देर होता है अप्रमाद होना मतलब देर नहीं होता है बगवान बुद्ध ने बताया सबी लोग देर नहीं होना है देर नहीं होना है मतलब प्रमाद नहीं होना है प्रमाद नहीं होना मतलब क्या है जो कुछ करना चाहिए वो काम समझ के करना चाहिए ये धर्म की रास्ता पे जाने का काम जीवन में नमबर वन में लाना चाहिए इस हो गया तो आप्रमादी है देर नहीं होता है देखिए एक आदमी है वो अच्छा से पढ़ाई करता है लेकिन वो धर्म की रास्ता पे जाना है सील पालन करना है धर्म को सीखना है ऐसा कुछ बात नहीं है वो सामानी जीवन में नोकरी करता है महिनत करता है नोकरी करने के लिए इसके लिए पढ़ाई करता है महिनत करके वो सोचता है ये एकसेम ये मैट्रिक, इंटर, बीए ये एकसेम अगर पास कर दिया तो मेरा सीर दर्द कतम मेरा परेसान सब खतम मेरा जीवन सब हालका हो जाएगा कैसे ये मैट्रिक इंटर बिये एक सैंप पास कर दिया थो इसके लिए वो बहुत ही प्रयास करता है मेहनच करता है इसके बाद सोचे मैट्रिक पास हो गया इंटर पास हो गया बिये भी पास हो गया पासोने पाद और एक सीरदर्द आता है टेंशन आता है वो क्या है एक नोकरी चाहिए उसी एक नोकरी लेने के लिए हर जगा फरंबराता है हर जगा फरंबराता है इंटर्वियू के लिए जाता है अब ये क्या करता है इसका ठागट क्या है एक नोकरी लेना उसके लिए बहुत मिहिनत करता है मिहिनत करने के बाद उसी ब्याक्ति को एक अच्छा नोकरी मिल गया इसके बाद सोचता है और एक टेंशन है वो क्या है? वो है रहने के लिए अच्छा जगा मिल गया तो मेरा अपना जगा मिल गया तो एक जमीन घर इसके बाद वो क्या करता है उधार लेके महिनच करके जमीन खरिता है जमीन खरित के वो जमीन का उधार भी वापस करना चाहिए नोकरी करते-करते उधार वापस करते रहता है इसके बाद सोचता है जमीन तो खरिद लिया अभी थोड़ा सा एक चोटा सुन्दर घर बनाया तो बहुत अच्चा अभी सोचता है पुरा इसके बाद घर संपूर्न रूप से बनाने के बाद और मन में एक विचारा आता है साधी करना चाहिए ऐसा अकेले रहे के क्या करेगा इसलिए कहे कोई लड़की से या लड़का साधी करना चाहिए इसके बाद ऐसा सोच के इसके बाद इसका जीवन में पूरा साधी का जीवन आ रहा है सोचता है लेटर लिखता है अकेले बात करता है आइना के सामने जाके बात करता है फिल्म जैसा स्वपन बनाता है अलग प्रकार के दुनिया में ये रहता है इसके बाद क्या होता है साधी करके एक साल, दो साल, तीन साल जाने के बाद सोचता है अभी ये जो मेरे बच्चे लोग हैं लोग बढ़ा करना चाहिए इसके लिए बच्च लोग अच्छे तरह से पढ़ाना चाहिए अच्छे तरह से पढ़ा है तो अच्छा है क्योंकि बच्च लोग को जब तक अच्छस नहीं पढ़ाएगा तब तक मेरा सीर दर्द खतम नहीं होगा. Tension कतम नहीं होगा. यहीं हैं लोग, सामानी लोग सोचते हैं. इसके बाद सोचता हैं, बच्चा-लोग पढ़ाई तो किया, ओर एक tension है. बच्चा-लोगों के पास अभी नोकरी नहीं है. अब सोचते रहता हैं, पूरा सोचते रहते हैं इसके बाद बच्चे लोग भी मुश्किल से पढ़ाई करके नोकरीक खोज लिया इसके बाद सोचते हैं बच्चे लोग अकेला है इसके बाद और एक सीर दर्द है कब हम ये बच्चे लोग से मुक्त हो जाएंगे इसके बाद सोच सोच के सोच सोच के बच्चे लोग का साधी उदी भी करवाता है करवाने के बाद फिर भी टेंशन कतम नहीं इसके बाद पोता पोती लोग आ जाता है उन लोगों को पालना पोसना पड़ता है ऐसे जाते जाते पता नहीं चलता है पलांग पे गिर जाता है मतला बिमार पड़के बुड़ा हो जाता है बुड़ी हो जाती है आंत में उसका जीवन में उसकी जीवन में कुछ नहीं फल्तु जीवन बित गया सोच सोच के सोच सोच के स्वपना बना बना के मेहनद करते करते करके करके फाल तो जीवन बित गया अपने लिए कुछ नहीं कर पाया अब यह अकेला हो जाता है अकेला होने के बाद क्या आप सोचते हैं आपका बच्चे लोग पोता पोती लोग सबी लोग आपके साथ रहेंगे खा भी नहीं उन लोग इसकुल में चलाना चाहिए बोलता है आपके पास हमेशा नहीं रख सकते है बच्चे लोग पढ़ाना चाहिए इन लोग को भी बविश्य होना है ऐसे करके आप लोग से आप लोग का पोता पोती लोग अलग करवाएगा पता नहीं चलता है दीरे दीरे सब कुछ चोड़ना पढ़ता है लेकिन धरम की रास्ता पे मन को नहीं बढ़ाया तो ये सब त्याक करना आसान नहीं है बहुत मुश्कित पच्ता के पच्ता के रहना पड़ता है या नफरत करना पड़ता है क्रोध करना पड़ता है डाटना पड़ता है सब कुछ पकड़ के रहना पड़ता है क्यूं? धर्म की रास्ता पे मन नहीं बढ़ाने के कारण त्याग करने का आदत नहीं होता है पकड के रहने का ही आदत है अब इसका मन स्वर्ग में जाने के लिए तेयार नहीं है अच्चा जनम में जाने के लिए तेयार नहीं है क्यों धर्म पकडा नहीं कभी इसके बाद ये अखेला हो जाता है पकडने के लिए कुछ भी नहीं एसा लोगों को बगवान बुतिक सुन्दर गाता बथाया जिसके पास बुद्धी नहीं है वे लोग सोचते हैं मेरे पास बाच्चे हैं मेरे पास धन संपात्ती हैं मेरे पास सब कुछ है उसके लिए बहूत मिहिनत करके लोग काम करते रहते हैं लेकिन अत्ता ही अत्तनो नत्ति अंत में अपने को खुद अपना भी नहीं है कुटो पुत्ता बच्चे लोग कहा से आएगा कुटो धनंग धन कहा से आएगा दिखिए भगवान बुद मानों को देखके मानों का जीवन देखके सुन्दर ग्यान की बात बताए इसके बात वो सोचके सोचके रहते समय याद आता है फिल्म जैसा याद आता है बच्चे लोगों को दुलार दिया और जमीन खरिदा घरद्वार बनाया बच्चे लोगों के चलते इदर उदर दोडना पड़ा इसके बाद इसी प्रकार से जीवन याद आता है एक के करके अंत में इसको क्या कर सकता है त्याग कर सकता है नहीं त्याग कर सकता है फाकड लेता है फाकड के ही मर जाता है मरने के बाद वापस घर आ जाता है भूत प्रेद बन के आता है आने के बाद रहने का जगा नहीं इसके बाद घर में दर्वा आ जाके पीछे घर के पीछे कीचन के कोना में रहता है इसके बाद पता लगता है धीरे धीरे घर के बच्चे लोग बिमार पड़ता है, पोता पोती लोग बिमार पड़ता है, काना स्वाध नहीं लगता है, घर में बहुत जगड़ा हो जाता है, कोई के लोग ढर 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 जाता है, आमने सामने आना दिखाई देता है, बोलता है वो देखो तुमारा दादा चिलाता है और लोग कहता है मैं खल स्वपना से देखा दादा आगया घर में मरने के बाद प्रेद भनके इसके बाद डाटता है घर के लोग मरने के बाद भी हम को हम लोगों को ठीक से रहने के लिए नहीं देता है ठंक करता है आकर के डाटता है यही है प्रमाद यही है देर यह प्रमाद है प्रमाद है बनते लोगों कोई बनते लोग योई सही है अपना घर दोर बनाते बनाते मंदिर बनाते बनाते रह गया तो पता नहीं चलता है जो करने वाले चीज आपने से चुट जाता है इसलिए बगवान बुद्ध ने बताया अप्रमाध होना चाहिए और लोग होता है उनलोग को अप्रमाध होना जरूरत नहीं है भाय नहीं है उनलोग के पास कुछ भी नहीं है वे कौन है? आरहांत लोग आरहांत लोग अप्रमाध होना देर नहीं होना जरूत नहीं क्यूं? क्यूं कि वे लोग जो कुछ करना है सब कर लिया हम लोग अरहंत लोग छोड़के बाकि सबी लोग अप्रमादी होना चाहिए बिना देल से रहना चाहिए तीन कारण के संबंद में वो क्या है? अनुलो मिकानी सेना सनानी पटिसेव माना कैसे? धर्म की रास्ता पे जाने के लिए असान जगा पे रहना चाहिए पहला कारण अप्रमाद होते हुए धर्म की रास्ता पे जाने के लिए अच्छा जगा पे रहना चाहिए जीवन बिताना चाहिए जिस जगा प्रहने के कारण धर्म की रास्ता पे भी जा सकता है दुसरा कारण खल्यान मित्र साथ संगत करना चाहिए देखे कि खल्यान मित्र कितना मदद होता है धर्म की रास्ता पे जाने के लिए तिसरा कारण है इंद्रिय बराबर आगे बढ़ाना चाहिए इंद्र क्या है? स्रद्धा स्रद्धा मतला बागवान बुद्, धर्म, संगप्रति स्रद्धा दूसरा वीरिय वीरिय मतला गंदगी को मिटाने के लिए पुन्य को बढ़ाने के लिए मेहनत इसके बाद होस दिहान होस मतला इसमूर्ति मतला हम इस दिहान से रहना चाहिए कि सरीर, मन, वानी और आचरन से पाप नहीं होना चाहिए उसके लिए होस में रहना चाहिए इसके बाद छोता, समाधी समाधी मतला दिहान करके समाधी में मन आना चाहिए इसके बाद विदर्शुना विपस्तना करना चाहिए विपस्तना से प्रज्णा मिल जाता है समाधी से मन सांत होता है विपस्तना से प्रज्णा प्राप्त होता है ये सब में देखना चाहिए मेरे पास क्या कमी है स्रद्धा या वीर्य या इस्मृति या समाधिय विपासन क्या कमी है कोज कोज के जो कमी है वो बढ़ा के जाना चाहिए बराबर करके ले जाना चाहिए किसी को स्रद्धा है लेकिन वीर्य कम है ऐसे तो क्या करना चाहिए वीरे को बढ़ाना चाहिए वीरे बढ़ाने के बाधक होता है इस्मूर्ति नहीं होना होस में नहीं हो गया तो वीरे नहीं कर पाता है इसलिए होस में आना चाहिए किसी और कोई लोगों को समाधी नहीं है वे लोग समाधी को बढ़ाना चाहिए और लोग ज्यान से मनन नहीं करते हैं ज्यान से मनन करना चाहिए ये इंडरे धर्म को बढ़ाना चाहिए ऐसे हो गया तो अप्रमाध होता है अप्रमाध होने के कारण अरहत्य प्राप्त कर सकता है बगवान बुद्ध ने बताया साथ प्रकार की लोग इस संसार में है बागवान बुद्ध की रास्ता पे जाने वाले इसी साथ लोगों में से दो अरहंत लोग है एक है उभतो भाग विमुत उभा मतलब दो उभा का मतलब है दोनों तरफ से मुक्त हो गया दोनों तरफ से मुक्त हो गया मतलब समाधियवं प्रज्ञा अष्ट शमापत्ति तक मन को बढ़ाया दुसरा तरफ से विपस्षना को आगी बढ़ाया वे लोगों को जनम जनम आगी पीचे देख सकता है मन देख सकता है आसमान से जा सकता है तता ज्यान प्राद्व है दोनों तरफ से वे आरहांत लोगों को क्या कहते है उभथो भाग विमुक्त वे लोगों को और देर होने का कोई जरूरी नहीं उन लोग में बिना देर हो चुका है और लोग है प्राज्णविमुक्त मतला समत और विपस्थन दोणों ध्यान करके द्यान में आगया यूपर तक द्यान नहीं आया लेकिन सारे दुख से मुक्त हो गया 14 ध्यान तक मन बढ़ाया इसके बाद विपस्थना करके मुक्त को प्राप किया वे लोगों को आस्मान में नहीं जा सकता, दुसरों को मन नहीं देख सकता, लेकिन दुख से मुक्त हो चुका है, ये दोनों, और कितना लोग होता है? और पांच लोग हैं, ये पांच लोग अप्रमाध होना चाहिए, अभी ये दोग बताया, ये दोनों उभुतो बागवि म प्रज्ञाविमुत्ध ये दोनों दुख से मुक्त हैं और पांच लोग हैं संसार में ये पांच लोग अप्रमाध होना चाहिए उनमें से एक है काय सक्खी काय सक्खी मतलब समाधी को बढ़ाता है लेकिन अरूप ध्यान आधी में नहीं है प्रज्ञाविया आगे बढ़ा के संपूर्ण रूप से मुक्ति प्राप नहीं कर चुके हैं कोई-कोई गंदगी आस्त्र कतम हो गया इसलिए ये लोग भी वो तीन कारण करना चाहिए वो तीन कारण क्या है जिस जगाप रहना चाहिए उसी जगाप रहने के कारण धर्म की रास्ता पे जा सकता है दुसरा कल्यान मित्र साथ रहना चाहिए तिसरा स्रद्धा विरिय इस्मूर्थी समाधि विपस्टना प्रज्ण ये सब बराबर करके आगे जाना चाहिए काय सक्खी काय सक्खी लोग भी अप्रमाध होना चाहिए ऐसे हो गया तो जीवन का सफल सा प्राप्त कर सकता है इसके बाद कोन है? अरहनत लोग छोड़ने के बाद है अनागामी काय सक्खी मतलब अनागामी अनागामी लोगों को और एक नाम बताया काय सक्खी पांच में से पहला बताया देर नहीं होना है इसके बाद बगवान बुद्ने बताया दिठःपथ दिठःपथ मतलब ध्यान समाधी बढ़ता है प्रज्ञा भी तोड़ा बढ़ाया है लेकिन गंदगी संपूर्ण रूप से कतम नहीं हुआ ये थथागत अपवेधिता चस्दम्मा पञ्याय वो दिठःथ होंती वो चरिता वो प्रज्ञा से देख देख के अपना ज्यान से मनन करते करते आगे जाना चाहिए ये कौन है सकदागामी दिठःथ पत मतलब सकदागामी वो भी वो तीन कारण पर रहना चाहिए देर नहीं होना चाहिए कौन सा तीन कारण धर्म की रास्ता पर अराम से जा सकता है वेसा जगापी रहना चाहिए, कल्यान मित्र संगत करना चाहिए, इंद्रिय धर्म समान करके जाना चाहिए इसके बाद भगवान बुद्ध ने बता आया, इसके बाद वाला सद्धा विमुत्त उनके पास भी समहादी है, लेकिन प्रज्ञा संपूर्ण नहीं, लेकिन थोड़ सा प्रज्ञा बढ़ाया है, थोड़ सा बागवान बुद्ध की बारे में, स्रद्धा है, निविठा होति मूल जाता पतिठिता वो स्रद्धा एकदम जड़ लगा हुआ है, हिलत नहीं है, ये कौन है? सोतापन, सोतापन लोग सोतापन लोग क्या नाम डाल दिया? सद्धा विमुत्त ये सोतापन सद्धा विमुत्त लोग भी और आगे बढ़ने के लिए, वो तीन कारण सेव संगत करना चाहिए धर्म की रास्ता पे जाने के लिए असान जगा पे रहना चाहिए कल्यान वित्र साथ संगत करना चाहिए थथा इंड्रिय धर्म समान करके जाना चाहिए श्रद्धा वीरिय इस्मूर्ति समाधि प्रग्ण इसके बाद धम्मान सारी वो समाधि को आगे बढ़ाते रह गया लेकिन समाधि संपूर्ण नहीं है प्रज्ञा से गंदगी भी मिठाया नहीं लेकिन ये क्या करता है तथागतप वेदितो चस्दहम्मा पञ्याय मत्सो निज्ञानक कमान्ति वो क्या करता है प्रज्ञा से ग्यान से समझने के लिए ग्यान को समझने के लिए मेहनत करता है उनको धर्म की रास्ता के बारे में कुछ समझतारी है तथाथा उनके पास पांच इंद्रिय है वो पांच इंद्रिय धर्म पांच क्या है श्रद्धा, वीरिय, स्मृति, समाधि, प्रग्ण, ये पांच हैं, बगवान बुद्ध ने बताया, ये भी वो तीन कारण से आग बढ़ना चाहिए, वो क्या है, धर्म की रास्ता पे जाने के लिए असान जगा पे रहना है, खल्यान मित्र साथ संगत करना चाहिए, स्रद्धा, वीरिय, श्मृति, समाधि, प्रग्ण, ये इंद्रिय, समान कर के लिए जाना चाहिए, एक थोड़ा, एक बढ़ाय सनही, बराबर कर के लिए जाना चाहिए, अभी हम लोग, अप्रमाध होने वाले, चाहर प्रकार के लोगों के बारे में जान गया, कोन ही, काय सक्खी, मतलब अनागामी, दिठःपत, यानि की सकदागामी, सद्धा विमुत्थ, यानि की सोतापन, धम्मानुसारी, पंचमा है, सद्धानुसारी, ये भी समाधि को लेने के लिए मेहनत करता है, प्रज्ञा को बढ़ा के, गंद की कतम नहीं किया है, गंद की कतम करने के लिए प्रज्ञा बढ़ाया तक नहीं, तथागते चस्स सद्धा मत्तं होती, पेम मत्तं, लेकिन उनके पास तथागत बगवान बुद्ध के बारे में, स्रद्धा मात्र, प्रेम मात्र है, इसलिए उनके पास स्रद्धा, वीर्य, स्मृति, समाधि, प्रज्ञा, ये इंद्रिय धर्म है, उनके बारे में, बताया, वो सत्मा है, वो भी अप्रमाध होना चाहिए, देर नहीं होना चाहिए, तीन कारण से, वो भी संपन होना चाहिए, तीन कारण मतला, धर्म की रास्ता पर जानने के लिए, असान जगा पर रहना चाहिए, खल्यान मित्र साथ संगत करना चाहिए, इंड्य धरम को बरावर करके बढ़ाना चाहिए एसे तो उनको भी ये धरम को प्राप कर सकता है, इतना है अगर स्रद्धानु सारी नहीं हुआ तो वो बगवान बुद्ध की धरम की रास्ता पे नहीं आ गया है अब ये सद्धा मत्तं पेम मत्तं मतलब चोटा मोटा चीज नहीं बहुत बड़ा चीज है, क्यों? क्यों कि बगवान बुद्ध की बार में है उनके दिल में स्रद्धा मात्र कोई भी जो कुछ हो जाए फिर भी वो गुम गुम की गुम गुम की भी बगवान बुद्ध के पास ही आ जाता है जिसके पास बगवान बुद्ध प्रति स्रद्धा मात्र प्रेम मात्र है तो थोड़ा विस्रद्धा है तो वो कभी मित्य विश्वास पे गिरता नहीं है ये सद्धान सारी लोग भी वो तीन कारण संगत करना चाहिए धरम की रास्ता पे जाने के लिए असान जगा पे रहना है कल्यान मित्र साथ संगत करना है इंद्रिय धरम को समान करके ले जाना है बढ़ाना है ये भगवान बुद्ध की शिश्य लोग है भगवान बुद्ध ने बताया सद्धा जातो पसंकमती सबसे पहले उनको उत्पन होता है स्रद्धा किन के बारे में भगवान बुद्ध के बारे में स्रद्धा उत्पन होता है इसके बाद क्या होता है उपसांकमती कल्यान मित्र लोग को खोज के जाते हैं अगर कल्यान मित्र लोग खोज के आना है तो उनके पास क्या होना चाहिए स्रद्धा उत्पन होना चाहिए सद्धा जातो उपसंकमती कल्यानमित्र को खोज के जाता है उपसंकमत्तो पाई रुपासती खोज के आकर के सेवन संगत करता है अब यह आप लोग भी कल्यानमित्र के संगत में आने के कारण ही ये ज्ञान की बाद सुनते हैं नहीं तो कहां मिलेगा इसा ज्ञान की बाद कल्यानमित्र को खोज के आया सद्धा जातो स्रद्धा उत्पन हुआ कल्यानमित्र को खोज के आया इसके बाद स्रद्धा उत्पन हो गया पाईरु पासां तो सोता गोद हैती कल्यानमित्र के पास आने की बाद कल्यानमित्र लोग जो बोलता है ध्यान से सुनते रहता है अपना कान को लगा के ध्यान से सुनते रहता है इसके बाद क्या करता है ओहित सोतो कान लगा के धंमं सुनाती धरम सुनता है अब देखिए दीर दीर क्या होता है? सुत्वा धम्मन धारेती जो सुना हुआ धरम को याद रखता है धातानं धम्मानं अथ्थं उपपरिखती जो याद के आ हुआ धरम का अरत ज्ञान से मनन करके समझता है अथ्थं उपपरिखतो धम्मा निज्ञाना खमांती ज्ञान से मनन करने से मनन करने से धरम समझ में आना सुरुआत होता है धम्मा निज्जानक खंतिया सति ये धर्म समझ में आने से क्या होता है चंदो जायते इनको धर्म के बारे में बहुत गहरी इच्चा उत्पन होता है प्रसंदता होता है किस के लिए ये धर्म और प्रयास करने के लिए धर्म की रास्ता पे जाने के लिए तो उस सहते चांद यान की इच्चा उत्पन होने के बाद धर्म की रास्ता पे जाने के लिए मिहिनत करता है धर्म की रास्ता पे इसके बाद अगर जो पहले प्रानियंग को हत्या किया तो फिर प्रानियंग को हत्या करना चोर देता है चोरी करना चोर देता है वेविचार करना चोर देता है जूट बोलना चोर देता है सारे गलत काम चोड़के सील पालन करता है अगर होस में नहीं है तो इस मुर्ति में होस में रहने के लिए महीनत करता है सब कुछ दर्म को प्रयास करने के लिए ये मिहनत करता है क्यूं? इनके पास इच्चा है, प्रसान नहीं हम ये करेंगे इनके, इनको ज्ञान से मनन करने से करने समझ में आता है उस सही त्वा तुलेती मिहनत करने से क्या होता है? तुलन करता है, तुलन मतलब एक दूसरे से match करके देखता है मतलब ग्यान को अच्छा से समझ समझ के निकाल निकाल के समझने के लिए कोशिश करता है आप देखे कितना दुल बलाब उनको मिल गया अगर ये धरम नहीं मिला तो ये बात कहा से मिल जाएगा ये धरम आपको नहीं सुनेगा तो आप लोग कहा जाएगा पता नहीं चलता है बहुत मुश्किल से आप बच गए जहीं अभी तब पता नहीं बचाया नहीं बहुत ही लाब आपको मिला लेकिन और लोग सोचता ये सा नहीं हम लोग धीरे दरे तोड़ा पुन्य करेंगे पूजा उजा करेंगे जैरेम की रास्ता भी इतना ज़र जानी का ज़रुश किया है तोड़ा मड़ा पुन्य भी करते हैं न ऐसे लोग सोचते रहता है देर होने वाल लोग ऐसा सोचते रहता है वे लोगों को कभी ज्ञान से मनन कर ही नहीं सकता योनिसो मनसिकार नहीं है ज्ञान की मनसिकार नहीं है तुलाइत्वा पदहति इसके बाद जो अच्चा से खोज-खोज के अपनाया उसी पे वो मिहिनत करता है पहितत्तो समानो कायेन चेव पारमसाच्चान साच्चिकारोत आंत्य में इनको सिर्फ एक ठागट मिल जाता है एक लक्षे मिल जाता है वो क्या है धरम को आवबोध करना निर्वान को प्राप्त करना उसके लिए ये मिहिनत करता है आप देखिए बागवान बुद्धी की सुन्दर उपदेश कौन सा कारण पे ये उपदेशुर्व अथु आए वो अस्षजी एवाम पुना बसुक दोनो बंतेजी के चलते है वो दोनो बंतेजी के दिखा के बाता आता है इन लोगों के पास स्रद्दा नहीं है स्रद्दा नहीं होने के कारण कल्यान मित्र को खोज के जान जाता नहीं है कल्यान मित्र के पास नहीं जाने के कारण कल्यान मित्र के साथ संगत नहीं होता है कल्यान मित्र के साथ संगत नहीं होने के कारण दिहान से क्या सुनेगा कुछ नहीं सुनता है धर्म नहीं सुनने के कारण इन लोगों को क्या याद रहेगा कुछ याद नहीं है धर्म याद नहीं रहने कारण कैसे धर्म का अरत मनन कर सकता है समझ सकता है, नहीं ऐसे धर्म की ज्ञान समझ नहीं सकेगा तो आवबोध कहां से मिलेगा नहीं मिलेगा इच्चा कहसेएगा, कभी इच्चा नहीं आएगा, प्रसानता नहीं आएगा, वीर्य नहीं करपाएगा, थता ये धर्म अच्छा कोज कोज के अपना नहीं करपाएगा, नहीं अपना पाएगा, विपटि पन्नात बिखवे, ये लोग उल्टी हो, उल्टा हो गया है, सही नह उल्टी हो गया है इन लोग का रास्ता मिच्चा पटिपन्नाथ बिख्वे ये लोग गलत गलत रास्ता पे आ गया है कीवदूर कीवदूरे वेव बिख्वे मोग पुरिसा ये खली लोग मूर्ख लोग ऐसा जैसा तेसा रहता है देखिए वो दोनों बंते जी को बताए है वो दोनों बंते जी बगल में बेटा हुआ है इन लोग का बात क्या हुआ है इन लोग बताया हम लोग रात में बिखाएंगे रात में बिखाने का हम लोग को फायदा है ऐसे करे बगवान बुद ने बताये चार सब्द आवबोद करना जरूरत है वो क्या चार सब्द दुख सत्य दुख समुदे सत्य दुख निरोद सत्य मार्ग सत्य ये चार आरे सत्य आवबोद करना चाहिए बुद्धिमान लोग प्राप्त करता है आवबोद करता है लेकिन जो लाब सतकार इंतजार करके आशा करके रहने वाले लोगों को नहीं कर सकता है लाब पर आशा रख गया तो अगर लोग कहेगा तो हम हम को सबी लोग की इज़त करता है हमार पास धन समपती है एस आहंकार गहमन से रहा गया तो नहीं कर पाता है इसके बाद भगवान बुद्ध ने बताया आरिश रावक लोगों को जरूरत पड़ता है ये बात क्या है सत्था भगवा भगवान बुद्ध जी मेरा सास्था है गुरु है सावको हमस में मैं सिश्य हूँ जानाती भगवा बगवान बुद्ध जी सब कुछ जानते हैं, नाहं जाना में, मैं कुछ नहीं जानता हूँ, ऐसा हो गया तो उनको कुछ सिख सकता है बगवान बुद्ध निबताया, श्रद्धावान श्रावक, श्रद्धावान शिष्य, सद्धास बिक्वे सावकास सत्थु सासने पयगाय वत्तु, रूम्भतियं सत्थु सासनं होती ओजवंतां ये सास्ता के सासन में आने के बाद, श्रद्धावान श्रावक लोग अच्छा से मन लगा के गंदिगी को मिटाने के लिए मिहिनत करता है कैसा उन लोग का मन में आता है उन स्रावक की मन में शिश्य की मन में कैसे होता है सत्था भगवा भगवान बुद मेरे गुरु है सास्ता है सावको हमस में मैं स्रावक हूँ, शिश्य हूँ जाना थी भगवा भगवान बुद सब कुछ जानते हैं नाहंग जाना में मैं कुछ भी नहीं जानता हूं उसी जगा पे रहा के सुरुआत करता है ये सब कुछ काम ये से नहीं है तो आहांकार गहमांड से अपना बाची दिका के अपना स्वयम गुरु बना के जाने के रहे मिहिनत किया तो वे लोग पतन हो जाते है भगवान बुद्ध जैसा इतना महान गुरु मिलने पर भी छोर दिया तो उन लोग का जीवन बरबात हो जाता है इस इसलिए हमें अच्छे तरह से समझ में आता है ये धर्म की रास्ता पे भगवान बुद्ध की रास्ता पे जाने के लिए पुन्ने चाहिए हम लोगों को ये धर्म की रास्ता से बढ़ने के लिए पुन्ने चाहिए नहीं है तो हम लोग पता नहीं चलता है हम लोग हट जाता है ऐसा है हम लोग मिल जाता है बीज अच्छा से उपजाओ कर सकता है सोचे अच्छा आम कब बीज मिला है हम लोग क्या करना चाहिए अच्छा जगा पर रोपना चाहिए सही जगा पर गलत जगा पर रोपना है क्या नहीं अच्छा जगा पर रोपना चाहिए अगर पत्थर के उपर डालता है कभी बीज में पाउद आ जाएगा फल मिल जाएगा नहीं मिल जाता है क्यों? सही जगा पे नहीं डाल दिया है पत्थर के उपर डाल दिया है धूप में सुखके सुखके कतम हो जाता है अंत में पाउदा उगने किरे जो सक्ति हैं वो सक्ति भी सुख जाता है वैसे ही हैं कोई-कोई लोग अपना शक्ति सही इस्तिमाल पे नहीं लगाता है मित्या, पूजा, उजा, याग्या और ईश्वर पर विस्वास ऐसा करके अपना जीवन की शक्ति को सुखाता है अंत में इतना दृष्टी बन जाता है, मित्या दृष्टी बन जाता है अंत में सोचता है ये सब कुछ सही है, उपर वालाने सब कुछ करता है उससे हट ही नहीं सकता कभी, इतना ही बंदन हो जाता है वो आम का बीज पत्थर के उपर डाल दिया जैसा जीवन पुरा सुक जाता है बुद्धी मिट जाता है अगर वो आम का बीज अच्छा जगा पे डाल दिया तो जहाँ पोशन भी है वो आम का बीज में पाउदा उग्खे फिर बढ़ा होके समय पर फल भी देना सुरुआत होता है हम लोग का मान भी वह सही है बागवान बुद्ध और बागवान बुद्धी की धरंग और उनके शिश्य लोगों के बारें प्रसन हो गया तो हम लोग ज्यान से मनन करेगा तो हम लोगों का मन्मी मित्य विश्वास सब खतम हो जाता है हम लोग को स्रद्धा उत्पन होता है धम्मान सारी होता है बगवान बुद्ध की रास्ता पे जाने के लिए मौक मिल जाता है इसलिए आप सभी लोगों को भी हम आप सभी लोगों को बिना देर होते हुए सही जगा पे रहके और कल्यान मित्र साथ संगत करके और पांचे इंद्रिदर्म को समान करके आरे सत्य को प्राप्त करके सभी दुख से मुक्त होने के लिए भाग्य मिल जाए सादू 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 स्ट्ट सादू झाल झाल